नमस्कार साथियों, मैं अमित मिश्रा आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। मित्रों, ro aro को जो है फार्म पड़ने लगा है, साइट चलने लगी है, जल्दी जल्दी अपना लोग फार्म भरिए, देर न करिए। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि डेट बढ़ सकती है। मित्रों, आज के क्रम में मैं uppsc ro aro gs के अंतर्गत भारतीय राज्य व्यवस्था लेकर आया हूं, जिसमें आज हम शुरुआत करेंगे भारत का संवैधानिक विकास। भारत का संविधान का विकास निरंतर होता आया है, हो रहा है, होता रहेगा, क्योंकि संविधान भारत का बहुत लचीला है, इसमें परिवर्तन होते ही रहते हैं। ये अंग्रेजों के जमाने से भारत का संवैधानिक विकास होता आया है, आज का नहीं है, ना ही किसी ने एकदम से बना के रख दिया। ये सब एक दूसरे की नकल टिप टाप के हुआ है, यानी कि भारत का संविधान का विकास एकदम से नहीं हुआ है। अंग्रेजों ने भारत में राज्य किया, अंग्रेजों ने दो तरीके से राज्य किया, एक तो कंपनी के शासनाधीन, यानी कंपनी ने 200 कुछ वर्ष राज्य किया, उसके बाद ब्रिटिश क्राउन ने राज्य किया, यानी ब्रिटिश की जो साम्राज्ञी थी, ब्रिटिश की जो साम्राज्ञी महारानी जो थी, उसने राज्य किया। यानी दो तरीके से राज्य हुआ है अंग्रेजों का, एक तो कंपनी के शासनाधीन और एक ब्रिटिश क्राउन के शासनाधीन, दो तरीके से राज्य हुआ है और दो तरीके से ही संविधान का संवैधानिक विकास भी हुआ है उस समय, कब? अंग्रेजों के समय। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। मित्रों चलिए हम अपना देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा नंबर एक है कंपनी के शासनाधीन अधिनियम, यानी कि कंपनी ने कुछ शासन किया हमारे देश में, उसने क्या-क्या संविधान में परिवर्तन किया, यानी हमारे देश को चलाने के लिए क्या-क्या नियम कानून बनाए। <clears throat> ये है संविधान का मतलब नियम कानून क्या-क्या उन्होंने बनाए। तो सर्वप्रथम उन्होंने एक एक्ट लाए थे, रेगुलेटिंग एक्ट। नंबर एक में ये लाए थे रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट ये 1773 में लाए थे, 1773 ईस्वी में। मित्रों ये एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अक्सर सवाल पूछा जाता है, ये सन भी पूछ लिया जाता है या इसके अंतर्गत क्या-क्या परिवर्तन उन्होंने किए। तो ये ब्रिटिश संसद द्वारा पारित था। नंबर एक यही पूछा जाता है ये इसको किसने पारित किया था, तो नंबर एक ब्रिटिश संसद द्वारा पारित था, ये ब्रिटिश संसद द्वारा पारित।
द्वारा पारित। चलिए एक पॉइंट हमें मिल गया, यानी ये किसने पारित किया? ब्रिटिश संसद द्वारा ये पारित था। इसका मेन उद्देश्य ये था कि कंपनी में जो भ्रष्टाचार और कुप्रशासन है उसको दूर करना था। इसका मेन उद्देश्य था कि कंपनी में, इसका रेगुलेटिंग एक्ट का मेन उद्देश्य था कि कंपनी में व्याप्त, कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन और कुप्रशासन को दूर करना। क्योंकि कंपनी में अगर भ्रष्टाचार और कुप्रशासन नहीं होता तो इस एक्ट की जरूरत ही नहीं होती। <clears throat> किसी भी संविधान में तब परिवर्तन होता है कि किसी एक्ट के थ्रू कोई घाटा हो रहा है या कमी हो रही हो आ, या अराजकता की स्थिति पैदा हो रही हो, तब हमें नए नियम बनाने पड़ते हैं। तो इसके थ्रू ये सर्वप्रथम तो ब्रिटिश एक्ट द्वारा पारित था। दूसरा, कंपनी में जो व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन थे उसको दूर करना इसका उद्देश्य था। और भी कुछ इसके अंतर्गत काम हुए हैं। मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। इस, ये याद रखना है रेगुलेटिंग एक्ट में क्या क्या हुआ, रेगुलेटिंग एक्ट में क्या क्या हुआ, और वो पूछ लिया जाता है, अक्सर डीपली पूछा जाता है। तो मैं आज ये लेकर आया हूं जो कि कुछ समझाने की कोशिश करूंगा, कुछ आप समझेंगे, हम दोनों लोग मिलकर समझेंगे। यानी कि मद्रास प्लस बंबई, बॉम्बे और बंबई ये नाम था, मुंबई नहीं नाम था तब। बंबई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता, कलकत्ता प्रेसिडेंसी का अधीन कर दिया गया। कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन किया गया। तीसरा हमें यह मिल गया, यानी नंबर एक हमें यह मिला ब्रिटिश संसद द्वारा पारित था यह कानून और कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करना इसका उद्देश्य था। और इसके द्वारा क्या काम हुआ, मुंबई और जो है बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी को किसके अधीन कर दिया गया, कलकत्ता के अधीन कर दिया गया। यानी कि पढ़ते पढ़ते हमें याद हो जाना चाहिए। इसके बाद इसमें एक और काम हुआ जो अति महत्वपूर्ण है, अक्सर पूछा जाता है कि इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई। इसके अंतर्गत क्या हुआ, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, स्थापना हुई। और स्थापना कब हुई? 1774 में। कभी कभार तो डायरेक्ट यही पूछ लिया जाता है कि रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस सन में हुई, तो 1774 ईस्वी में। तो इन्हें हमें ये ध्यान रखना है, रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत ये मेन मेन काम है, इस पे हमें थोड़ा फोकस करना है। एक बार हम पुनः दोहराते हैं कि ब्रिटिश संसद द्वारा पारित था ये कानून, 1773 में ये लाया गया था और कंपनी में भ्रष्टाचार और कुप्रशासन थे उनको दूर करना इसका उद्देश्य था। मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता के अधीन कर दिया गया और सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई इसके अंतर्गत। इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई 1774 ईस्वी में। ठीक है, ये हमारा रेगुलेटिंग एक्ट हो गया। लेकिन एक ही नहीं बदला हुआ है, 1773 से शुरुआत हुई हमारी संवैधानिक विकास की शुरुआत कहाँ से हुई है? रेगुलेटिंग एक्ट के। लेकिन उसके बाद भी विकास हुआ है संविधान का। पिट्स इंडिया एक्ट नंबर दो, नंबर बी है हमारा, फिर हमारा विकास हुआ है Pitt's India act, Pitt's India act. तो पिट्स इंडिया एक्ट हमारा 1784 में आया है, 1784 ईस्वी में, इसको ध्यान रखना है। इसके अंतर्गत क्या-क्या हुआ है वो भी हमें थोड़ा ध्यान देना है। इसमें क्या हुआ, कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि कर दी गई। यानी कंपनी की जो कंपनी की इंपॉर्टेंट ये है कि ब्रिटिश इंडिया एक्ट कब लागू किया गया, तो 1784, ये इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंतर्गत क्या किया गया, तो इसके अंतर्गत सबसे पहले हम देखते हैं कि कंपनी के मामलों में, इसके अंतर्गत जो किया गया, कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि, कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि, नियंत्रण में वृद्धि। सब सर्वप्रथम ये काम हुआ कि कंपनी के जो भी मामले होते थे उसमें सरकारी हस्तक्षेप बढ़ गया। इसका मतलब ये उसका सरकारी हस्तक्षेप बढ़ गया। इसका जो दूसरा पॉइंट था वो ये था कि कंपनी के व्यापार में हस्तक्षेप की नीति। दूसरा हमारा जो पॉइंट है, कंपनी के व्यापार में, कंपनी व्यापारी करने तो आई थी लेकिन यहाँ धीरे धीरे शासन कर ली और यहाँ इतने वो थे हमारे यहाँ के राजा महाराजा को वहाँ अंग्रेज आके गुलाम बना ले गए, कई शासन किए और हम लोग बाद में बहुत सालों बाद आजाद हुए। तो दूसरा पॉइंट हमारा था कंपनी के व्यापार में अहस्तक्षेप की नीति। कंपनी के व्यापार में अहस्तक्षेप की नीति, दूसरा पॉइंट ये था। ठीक है, दो पॉइंट हो गए।
अब एक पॉइंट इसमें और इंपॉर्टेंट था कि कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया। कंपनी के व्यापारिक, इसके अंतर्गत कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग किया गया। थोड़ा राइटिंग गंदा है लेकिन समझ लें। दोबारा से हम एक बार देखते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया। संवैधानिक विकास के अंतर्गत दूसरा हमारा जो फॉर्मेट था वो था पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में। उसके अंतर्गत तीन काम हुए थे कि कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण की वृद्धि हुई। कंपनी कंपनी के जो भी मामले होते तो उनमें सरकारी नियंत्रण रहता था। नंबर दो, कंपनी के व्यापार में हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई। क्योंकि ये हुआ कि कंपनी के जो कुछ भी व्यापार करेगी उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। तीसरा था कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया था। कंपनी का दो फ्रंट होने का, एक तरफ व्यापारिक एक तरफ राजनीतिक। व्यापारिक और राजनीतिक दोनों कार्य अलग हो गए। नहीं व्यापार ये लोग देखेंगे और राजनीतिक ये लोग देखेंगे। तो मित्रों <clears throat> ये दो पॉइंट हमारे हो गए। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं, इनको नोट करते रहिए, मेन मेन पॉइंट है और डीपली है ये, जो कि आपके आर ओ आर ओ में आता भी है। इससे तो कई बार आया है, पिट्स इंडिया एक्ट से भी आया है, डायरेक्ट पूछा गया सत्रह सौ चौरासी। चलिए वो सब छोड़िए मित्रों, मैं एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, most important question thirty, thirty most important question general knowledge के, जो कि इससे पढ़ाऊंगा, इससे ही रिलेटिव रहेंगे। जैसे हम सरप्राइज सीरीज नाम देंगे वो चलेगी, एक दिन ये आएगा एक दिन वो आएगा, इस तरीके से चलेगा। मित्रों आगे हम देखते हैं अब और क्या विकास हुआ। इसके अंतर्गत एक ही विकास तो हुआ नहीं है, अभी तो कंपनी के शासनाधीन अधिनियम चल रहा है, कंपनी के शासनाधीन हम चल रहे हैं, उसके बाद क्राउन के चलेंगे। तो आज हम कंपनी के शासनाधीन ही चलेंगे। तो हमारे दो हो गए, एक रेगुलेटिंग एक्ट हो गया और एक पिट्स इंडिया एक्ट हो गया। उसके बाद आए हैं सत्रह सौ छियासी का अधिनियम। हमारा सी नंबर पे है सत्रह सौ छियासी का अधिनियम, अधिनियम। इनको थोड़ा सा फेरेंगे तो याद हो जाता है, कोई कठिन नहीं है। सत्रह छियासी का अधिनियम, तो इसमें कुछ नहीं है। गवर्नर जनरल को अपने परिषद के निर्णय को रद्द करने तथा अपने निर्णय को लागू करने का अधिकार मिल गया। एक ही सिर्फ इसमें है मेन, यानी गवर्नर जनरल को, गवर्नर जनरल को अपने परिषद के निर्णयों को रद्द करने रद्द करने तथा अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार मिला। अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार मिला। मित्रों, व्हाइट बोर्ड जरूर है, धीरे धीरे आ जाएगा, डिजिटल बोर्ड भी आएगा, लेकिन चलिए व्हाइट बोर्ड से थोड़ा समझ में कम आता है। क्या मिला हमें कि गवर्नर जनरल को एक अधिकार मिल गया कि परिषद के निर्णय को वो रद्द कर सकता है, अपना निर्णय लागू रख सकता है, या हो सकता है वो परिषद का ही निर्णय मान ले, यानी ये अधिकार एक नया मिल गया। किसके थ्रू? सत्रह सौ छियासी का अधिनियम के थ्रू। तीसरा सी पॉइंट हमारा ये हो गया। और इसके बाद जो पॉइंट आया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी कि चार्टर एक्ट 1813। एक अगला अगला जो है संवैधानिक विकास हुआ था चौथे नंबर पे, चार्टर एक्ट 1813 ईस्वी। चार्टर एक्ट नाम से दो तीन आए हैं, एक चार्टर एक्ट 1813 आया, एक 1833 आया, एक 1853 आया, इस तरीके से तीन आए हैं। तीन में तीनों इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत क्या बदलाव हुआ था? इसके अंतर्गत हमारा सर्वप्रथम एक ये काम हुआ था, कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर दिया। अब ये नहीं रहा कि कंपनी का ये सब अधिकार है चारों तरफ, नहीं, कुछ क्राउन का भी हस्तक्षेप बढ़ गया, यानी ब्रिटिश जो साम्राज्य था, साम्राज्ञी थी, उसका भी अधिकार बढ़ गया, यानी कंपनी का एकाधिकार समाप्त किया गया, समाप्त किया गया, ठीक है, इसके अंतर्गत। और एक ये हो गया, कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर दिया। और लेकिन इसके अंतर्गत एक पॉइंट ये भी जोड़ दिया गया था कि चाय और चीनी को छोड़कर, नंबर दो पॉइंट था इसमें, चाय और चीनी के व्यापार को छोड़कर, यानी कि कंपनी का अधिकार कहाँ पे रह गया कि चाय का व्यापार में वो हस्तक्षेप कर सकते हैं और चीन के साथ जो व्यापार होता है उसके उसमें हस्तक्षेप कर सकते हैं। दो पॉइंट इसमें मेन इंपॉर्टेंट है आज चार्टर एक्ट अठारह से तेरह के अंतर्गत। लेकिन इसके अंतर्गत एक और पॉइंट है, कंपनी को अगले 20 वर्षों तक भारत पर नियंत्रण का अधिकार मिल गया। इसके अंतर्गत कंपनी को भारत पर अगले 20 वर्षों तक, अगले 20 वर्षों तक नियंत्रण का अधिकार मिला, नियंत्रण का अधिकार मिल गया। इसके अंतर्गत चार्टर एक्ट अठारह तेरह के अंतर्गत, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह के अंतर्गत, यानी कि एक पॉइंट हमारा था कंपनी का एक अधिकार समाप्त किया गया, लेकिन किसके छोड़कर, चाय और चीनी, चीनी का मतलब चीन से भी है और चीनी के व्यापार से भी है, तो चाय और चीनी के व्यापार को छोड़कर, चीन के साथ व्यापार और चाय के व्यापार को छोड़कर कंपनी का अधिकार समाप्त कर दिया गया। और तीसरा पॉइंट हमारा इसमें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कंपनी को भारत के अगले 20 वर्षों तक गुलाम बनाने का अधिकार मिल गया, यानी नियंत्रण का अधिकार मिल गया। 20 वर्षों तक गुलाम बनाने का अधिकार इन्हें मिल गया था इसके अंतर्गत। चलिए अब इसमें जो अति इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है, पिछली ही परीक्षा में पूछा गया था। चौथा पॉइंट हमारा है प्रथम बार, इसके अंतर्गत प्रथम बार शिक्षा पर, यानी शिक्षा व्यवस्था जो होती है, शिक्षा पर एक लाख रुपया, एक लाख रुपए प्रतिवर्ष खर्च का प्रावधान रखा गया, खर्च का प्रावधान रखा। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे देश में शिक्षा बजट सर्वप्रथम कब आया? 1813 ईस्वी में। इससे पहले शिक्षा के लिए कोई पैसा नहीं मिलता था, शिक्षा व्यवस्था ऐसी ध्वस्त रहती थी। यानी कि प्रथम बार शिक्षा पर एक लाख रुपया प्रति वर्ष खर्च का प्रावधान रखा गया, किसके अंतर्गत? 1813 ईस्वी, चार्टर एक्ट 1813 ईस्वी के अंतर्गत। मित्रों ये बहुत ही अति महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शिक्षा पर प्रथम बजट कब पारित हुआ, या संवैधानिक विकास के अंतर्गत शिक्षा पर बजट एक लाख रुपया कब रखा गया, तो यही है 1813 ईस्वी में। पिछली बार आया था, मैंने फेस किया इस क्वेश्चन को। अगला देखते हैं, अगला ये दो हमारे पॉइंट हुए, इसका मतलब हमारे चार पॉइंट हो गए हैं। कंपनी के शासनाधीन में छह पॉइंट हैं, छह आज मैं कराऊंगा पूरे, थोड़ा सा आप हल्का हल्का सा नोट्स बनाते रहें। अगला है हमारा चार्टर एक्ट 1833, पांचवा ई पॉइंट, चार्टर एक्ट 1833 ईस्वी। तो चार्टर एक्ट 1833 ईस्वी के अंतर्गत क्या क्या काम हुए ये भी हमें थोड़े से ध्यान देने। कंपनी के सभी वाणिज्यिक एकाधिकार समाप्त कर दिए गए। किसको दे दिए गए? क्राउन को। अब यानी कि एक चीज ध्यान रखें कि 1813 से 1813 से क्राउन का धीरे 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 प्रेशर कंपनी पर बढ़ने लगा, यानी क्राउन का अधिकार धीरे धीरे बढ़ने लगा। 1833 के बाद कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त। तो हमारे नंबर एक पे उन्होंने यही किया कि कंपनी के, के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त, सभी यानी कमर्शियल जितने भी इनके पास राइट्स थे वो सब ले लिए गए, सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त। चलिए ये तो बहुत अच्छा हुआ, लेकिन अच्छा क्या हुआ उसके बाद और ज्यादा गुलाम बन गया हमारा देश। क्राउन के पास तो पहुंच गया, क्राउन के पास अधिकार धीरे धीरे पहुंच रहे थे। सब कंपनी के सारे जो है अधिकार क्या थे समाप्त कर दिए और राजनीतिक कार्य करने का प्रावधान रह गया। सिर्फ राजनीतिक कार्य करने का, का कंपनी क्या करेगी? राजनीतिक कार्य करेगी, राजनीतिक कार्य करने का प्रावधान, यानी कंपनी की वाणिज्यिक अधिकार छीन के सिर्फ उसे राजनीतिक अधिकार दे दिए गए। ये हमें याद रखना है। वाणिज्यिक अधिकार कब छीने गए? 1833 में। और राजनीतिक कार्य कब करने के लिए उनसे कहा गया, कहा क्या गया, उन्हें अधिकार दे दिया गया 1833 में। मित्रों <clears throat> इसी तरीके से अंग्रेज हमें मूर्ख बनाते रहे, कभी ये करते रहे कभी वो करते रहे, लेकिन उन्होंने कुछ अच्छे भी विकास करे। शिक्षा पर पहला बजट उन्होंने रख दिया, 1 लाख तब रखा था, वो उस समय 1 लाख बहुत था 1813 में, क्योंकि 1813 से 210 वर्ष हो गए हैं। 210 वर्ष पहले वो 1 लाख रुपए रखे थे शिक्षा बजट। उसके बाद 1833 के अंतर्गत बंगाल का गवर्नर जनरल समूचे भारत का गवर्नर जनरल कहलाने लगा। अब क्या हुआ कि बंगाल का जो गवर्नर जनरल था, बंगाल का गवर्नर जनरल समूचे मतलब पूरे भारत का, पूरे भारत का गवर्नर जनरल जनरल कहा जाने लगा।
धीरे धीरे भारत में उन्होंने अधिकार बढ़ाने की कोशिश की, यानी कि जो बंगाल का गवर्नर जनरल, पहले बंगाल तक सीमित था वो गवर्नर जनरल, लेकिन उसे पूरे भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। किसके अंतर्गत? चार्टर एक्ट 1833 के अंतर्गत। इन्होंने ये बहुत ही पावर उन्हें दे दी गवर्नर जनरल को, पूरे देश में उनका वो हो गया। लेकिन इन्होंने इसके अंतर्गत एक का, एक कानून बहुत बढ़िया बनाया कि कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य नियुक्त किया गया। इन्होंने एक पॉइंट इसमें अच्छा लाए कि कानून बनाने के लिए बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि एक विधि सदस्य, विधि माने कानून का सदस्य, एक विधि सदस्य नियुक्त किया के नियुक्त का प्रावधान, नियुक्त का प्रावधान। अब इसके अंतर्गत हम एक चीज जानते हैं कि प्रथम विधि सदस्य कौन था, ये सवाल पूछा जाता है। प्रथम विधि सदस्य, प्रथम जो विधि सदस्य था वो लॉर्ड मैकाले था। लॉर्ड मैकाले ने हमारे देश की जो है ऐसी तैसी करके रख दी। लॉर्ड मैकाले आया, उसने देखा कि भारत की शिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी है, चारों तरफ गुरुकुल खुले हुए थे, बहुत अच्छी पढ़ाइयाँ हो रही थी, बहुत अच्छे तरीके से बच्चे पढ़ रहे थे, इनका शासन व्यवस्था सब बहुत अच्छा खासा था, सब बहुत अच्छा व्यवस्था थी। गांव जरूर था, शहर शहरीकरण नहीं हुआ था, नगरीकरण न होके ग्रामीण क्षेत्र ही ज्यादा था। लेकिन उसने देखा कि भारत में हम तभी राज्य कर सकते हैं अगर इनकी हम शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त कर दें। तभी उन्होंने क्या किया था कि इंग्लिश को जो है, अंग्रेजी को क्या हुआ, माध्यम बना दिया, शिक्षा का माध्यम उन्होंने अंग्रेजी अनिवार्य कर दिया। उसी दिन से हमारे देश का नाश हो रहा है। हमारे देश का माध्यम जब तक हिंदी रहा, हमारा देश समूचे विश्व में लगभग निराला रहा, हालांकि नंबर एक न रहा लेकिन निराला रहा। इसने क्या किया, इसने जो है हमारे देश की ऐसी तैसी कम मारी। जब ये प्रथम विधि सदस्य नियुक्त हुआ, लॉर्ड मैकाले प्रथम विधि सदस्य नियुक्त हुआ, तो इसने पूरे देश का जो भ्रमण किया। इसने देखा कि हाँ, भारत देश पे गुलामी अगर ज्यादा दिनों तक अगर करनी है क्योंकि धीरे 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 इनमें उग्र उग्र हो रहे हैं सभी लोग। यानी अगर इन्हें ज़्यादा गुलाम बनाए रखना है तो इनके देश की हमें शिक्षा व्यवस्था को ध्वस्त कर देना है। और शिक्षा व्यवस्था कब ध्वस्त होगी, उसका अगर हम मीडियम चेंज कर देंगे। अगर जैसे मान लीजिए हमें हिंदी बोलना अच्छा आता है और हमें इस कमरे में रखा जाए जिस कमरे में सारे जो है इंग्लिश मीडियम बच्चे रहते हैं, तो मैं क्या कर लूँगा, ना उनसे उनकी बात समझ पाऊंगा ना कुछ, तो यानी कि हम बेकार हो जाएंगे। उसी तरीके से उन्होंने हमारा मीडियम चेंज कर दिया, हिंदी मीडियम से उठा के पूरी शिक्षा व्यवस्था को इंग्लिश मीडियम कर दिया। पढ़ो क्या करोगे, और गुरुकुल बंद करने की कोशिश की गई। तो यही हुआ, यहीं से हमारे देश की शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त चली और आज तक नहीं सुधार हुआ उसमें। तो लॉर्ड मैकाले प्रथम वित्त सदस्य नियुक्त हुए किसके अंतर्गत? चार्टर एक्ट 1833 के अंतर्गत। उसके बाद बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी से कानून बनाने का अधिकार छीन लिया गया। वहां पे क्या हुआ था, बॉम्बे मद्रास प्रेसिडेंसी को एक किया गया था, किसके अंतर्गत? बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी को रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी का अधीन कर दिया गया। लेकिन इसमें एक नया कानून ले आया कि बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी से कानून बनाने का अधिकार छीन लिया गया। बॉम्बे प्लस मद्रास प्रेसिडेंसी से कानून बनाने का अधिकार छीन लिया गया, छीन लिया गया। तो यानी कि हमें हाथ काट लिए गए। यानी पहले बॉम्बे को और मद्रास को कानून बनाने की थोड़ी बहुत पावर थी, वो भी हटा के खत्म कर दी गई। चलिए कोई बात नहीं, इतने हमारे परिवर्तन हुए किसके? चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के, ये भी इंपॉर्टेंट है। एक दो तीन चार पाँच छः छः सात जो हमारे हुए बहुत अच्छे अच्छे हैं। पहला फिर दोहराते हुए से कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त कर दिए गए, किसके अंतर्गत? चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत। और राजनीतिक कार्य करने का प्रावधान इन्हें दे दिया गया कि आप राजनीतिक देखिए, वो आप वाणिज्यिक कार्य छोड़िए, खत्म करिए। तीसरा, बंगाल का गवर्नर जनरल अब पूरे भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, किसके अंतर्गत? अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत। अब कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य नियुक्त किया गया, यानी कानून बनाने के लिए एक इसमें विधि सदस्य जो ला की डिग्री जिसके पास होगी वो उसमें नियुक्त हो सकता है। भारत में कोई ला की डिग्री थी नहीं, थी भी तो किसी का हस्तक्षेप नहीं था, बाहर जाके आराम विश्व विदेश से जाके जो करते थे उन्हें नहीं रखा गया। किसको रखा गया? लॉर्ड मैकाले को। लॉर्ड मैकाले को प्रथम विधि सदस्य नियुक्त किया गया और बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी से कानून बनाने का अधिकार छीन लिया गया। ये मेन मेन इंपॉर्टेंट छह इसके अंतर्गत परिवर्तन किए गए। अब चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन आता है, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, उसके अंतर्गत देखें क्या क्या हुआ।
चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, इसके अंतर्गत नियंत्रण बोर्ड व अन्य पदाधिकारियों को वेतन निश्चित किया। ये सब अपना फायदा देखते थे, कुछ भी भारत का फायदा इन्होंने देखा ही नहीं। भारत का फायदा अगर देखे होते, हाँ भारत के लिए हमारे दिमाग से तो ये एक चाय छोड़ गए और एक ये रेल छोड़ गए, दो चीजें ये भारत के लिए अच्छी चीज छोड़ गए। चाय छोड़ गए, घर घर चाय बन रही, सब लोग चुस्की ले रहे हैं, और रेल, एक क्या छोड़ गए, रेल। रेल वास्तविकता हो सकता है कि भारत बहुत लेट ला पाता, अगर अंग्रेजों का गुलाम हम लोग न होते, हो सकता है कि पचास साल सौ साल लेट आती है हमारे देश में ट्रेन व्यवस्था, बहुत लेट आ पाती। लेकिन अंग्रेज इसे अठारह सौ तिरपन में ही लाके मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर चला के उन्होंने एक गरिमा वही उपस्थिति यहाँ दर्ज कराई कि हाँ हम भारत में विकास कर रहे हैं। तो अठारह चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन ये भी आया। इसके अंतर्गत क्या हुआ, नियंत्रण बोर्ड व अन्य पदाधिकारियों को वेतन निश्चित किया गया। नियंत्रण बोर्ड, नियंत्रण बोर्ड व अन्य पदाधिकारियों का वेतन निश्चित किया गया। चलिए, वेतन तो खुद अपना सब बढ़ा लेते हैं। आजकल सांसद और विधायक भी अपना थपथपा के सीट बढ़ा लेते हैं, उसमें जनता क्या भला होना है इसमें। लेकिन इन्होंने एक और इसमें परिवर्तन किया जो कि अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। डायरेक्टरों की संख्या जो पहले चौबीस थी उसे घटाकर इन्होंने कितना कर दिया, अठारह। लेकिन देखिए दो नंबर पर उन्होंने परिवर्तन किया कि डायरेक्टर, डायरेक्टर, डायरेक्टरों की संख्या चौबीस से घटाकर अठारह की गई। बाकी छह डायरेक्टरों की नियुक्ति, छह डायरेक्टरों की नियुक्ति ब्रिटिश क्राउन द्वारा की जाए, यानी अब रानी इन्हें नियुक्त करेगी। कितने, छह डायरेक्टर अब रानी नियुक्त करेगी, ब्रिटिश क्राउन द्वारा की जाएगी, यानी कि मनोनीत होंगे, छह डायरेक्टर मनोनीत होंगे और डायरेक्टरों की संख्या चौबीस से घटाकर अठारह की गई, यानी अठारह कंपनी अपने कितने रख सकती है, अठारह डायरेक्टर और छह डायरेक्टर ब्रिटिश से नियुक्त होकर के आएंगे, जिन्हें महारानी एलिजाबेथ या महारानी विक्टोरिया जो भी रही होगी उस समय वो नियुक्त करेंगे। और नियंत्रण बोर्ड व अन्य पदाधिकारियों का वेतन निश्चित किया गया। इसके अंतर्गत यही दो काम किए गए, मेन मेन इंपॉर्टेंट। उसके बाद जो कंपनी के शासनाधीन अंतिम जो संवैधानिक विकास हुआ है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। अंतिम शासनादेश ये है कि भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी, यहां से भारत की दिशा और सब बदल गया, भाग्य दिशा दिशा सब बदल गया। क्योंकि इसमें क्या हुआ, गवर्नर जनरल वायसराय कहा जाने लगा और बीओडी और बीओसी दोनों, दोनों के अधिकार भारत राज्य सचिव को दे दिए गए और ब्रिटिश क्राउन का पूरा शासन साम्राज्ञी घोषित कर दिया गया। ब्रिटिश क्राउन का पूरा शासन यहां से निश्चित हो गया, यानी कि साम्राज्ञी कंपनी के शासन को छीन करके ब्रिटिश क्राउन का यहाँ से सीधा ब्रिटिश साम्राज्ञी घोषित हो गई, उसका शासन हो गया सीधा सीधा सीधा। यहाँ पे यही ध्यान देना है कि अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में ब्रिटिश क्राउन, इसको हम ब्रिटिश साम्राज्ञी भी कहते हैं, क्राउन माने वो होता है मुकुट, क्राउन माने मुकुट, यानी ब्रिटिश मुकुट, ब्रिटिश मुकुट साम्राज्ञी कहा जाता है। तो जो भी वहां की रानी रहती थी उसका सीधा शासन हो गया भारत में, सीधा शासन, अब कोई कंपनी वंपनी नहीं रही यहाँ के बाद से। और उसके बाद बीओडी, यानी बीओडी प्लस बीओसी, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और board of control. Board of director पहले दो चीजें होती थी शासन करने के लिए, दो चीजें होती थी, एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो था उनके अधिकार छीन के किसको दे दिए, भारत राज्य सचिव को। एक राज्य सचिव नियुक्त करके रानी भेजती थी, उसको दे दिए। तो बीओडी और बीओसी के सारे अधिकार छीन करके भारत राज्य सचिव को दे दिए गए। अब जो गवर्नर जनरल था उसका नाम वायसराय किया गया, यानी BOD board of control, board of director, director, और ये हमारा है बोर्ड ऑफ कंट्रोल। के अधिकार, के अधिकार किसको दिए, भारत राज्य सचिव को, भारत राज्य सचिव को। ठीक है, ये अच्छा किया। इन बीओडी बीओसी का अधिकार किसको दे दिए, भारत राज्य सचिव को दे दिए। अब गवर्नर जनरल था उसका नाम क्या हो गया, गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वायसराय किया गया। भाई किसी नए के हाथ में शासन आएगा तो वो कुछ ना कुछ तो परिवर्तन करेगा ही। जो पहले योजना चला रहा था वो बंद करेगा, अपनी नई चलाएगा, या उसकी योजना चालू रखेगा तो अपना कुछ ना कुछ उसमें घुसेड़ेगा। तो वही हुआ कि गवर जैसे ही कंपनी से शासन छीना गया, डायरेक्ट किसके क्राउन के हाथ में दे दिया गया, साम्राज्ञी मेन थी वो शासन करती, तो उन्होंने गवर्नर जनरल का नाम ही बदल दिया, उसको अब वायसराय कहा जाने लगा, भारत का वायसराय। तो इस तरीके से मित्रों ये कंपनी के शासनाधीन कुछ अधिनियम थे, छह उन्हें बताया गया, छह सात जो थे वो बताया गया। अब कल जो है संवैधानिक विकास हुआ है किसके, ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत, क्योंकि अब क्राउन करेगा, अठारह सौ अट्ठावन आ गया ना, उसके बाद अब जो कुछ भी करेगा क्राउन करेगा, यानी साम्राज्ञ करेगी, क्या परिवर्तन किया उन्होंने, देश के लिए क्या किया क्या नहीं किया, वो सब बताया जाएगा। मित्रों अगर ये Video अच्छा लगा हो तो उसे लाइक अवश्य करें। जय हिंद।